दोस्तों आज हमने ये मिठाई बनाकर रेडी करी है। ये मिठाई खाने में बहुत टेस्टी होती है और फटाफट बनकर रेडी हो जाती है। तो चलिए आइए ये मिठाई बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं nariyal ki methayi. इस मिठाई को बनाने के लिए ये हमने 250 ग्राम मेरा ये नारियल का बुरादा है। सबसे पहले हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है। हम इसको ड्राई रोस्ट करके रेडी करेंगे। रोस्ट करना इसलिए फ्रेंड्स ज़रूरी होता है ताकि नारियल की बर्फी हमारी ऑयली होती है, इसलिए ये ख़राब ना हो जाए, लंबे समय तक चले, इसलिए हमको इसको रोस्ट करके ही बनाना चाहिए। सबसे पहले हम इसको रोस्ट करके रेडी कर लेंगे। इसको हमको 1 से 2 मिनट तक ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। उसके बाद हम इसका मिठाई बनाना शुरू करेंगे। ये देखिए नारियल हमारा भुन गया है। अब हम इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमको बस इतना ही भूनना है। गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। ये देखिए अब हमारा पैन गैस से हमने पर वही कढ़ाई फिर से रख दी है। अब हम इसमें ये वाली 2 कटोरी पानी डालेंगे। ये देखिए अब हमने ये 1.5 कटोरी पानी डाला था और हम ये 1 कटोरी चीनी ले रहे हैं और एक कटोरी, आधी कटोरी चीनी हम और डालेंगे। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए 1 कटोरी ये डाली है और 1 कटोरी चीनी हम और इसमें ऐड करेंगे। फूड कलर डालेंगे, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालिए, वरना इसको आप बिना इसके भी आप बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब हम इसको खूब अच्छे से खौलाकर रेडी कर लेंगे। फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल पर प्रेस और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। हम अपने चैनल पर इसी तरीके की नई नई आसान आसान रेसिपी लाते रहते हैं। आप हमारे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। फूड कलर डाल दिए। अब हम इसके अंदर 1 पिंच इलायची पाउडर डाल देंगे। इससे हमारी जो मिठाई बनेगी उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए हम आपको दिखाते हैं कि हमें कैसी तार, हमें इसकी 2 तार की चाशनी बनाकर रेडी करनी है ताकि हमारी बर्फी जो है बहुत अच्छी बनकर रेडी हुए। तब तक हमने ये प्लेट में घी लगाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए चाशनी हमारी रेडी हो गई। हम आपको दिखाते हैं कि ये इसका तार दो तार की चाशनी जो हमें चाहिए चिपचिपी से थोड़ी और ज़्यादा चिपचिपी वो बनकर रेडी हो गई। अब हमने जो नारियल का बुरादा लिया है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। हम इसको अब फैला देंगे। फ्रेंड्स, हम आपको फिर से याद दिला दें, आपको हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल पर प्रेस और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। ये देखिए हमने नारियल की बर्फी पलट दी थी। अब हम इसको अच्छे से इक्वल इक्वल करके बराबर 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 ऊपर से स्मूथ कर देंगे। ये देखिए हमने अपनी बर्फी को प्लेट में फैला दिया। जब ये ठंडी हो जाएगी तो हम इसके मनपसंद पीस काट कर रेडी कर लेंगे। फिर हम आपको दिखाते हैं। ये हमने अपनी बर्फी को रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसके पीसेस कट करके आपको दिखाते हैं। हम इसको स्क्वायर पीस में कट कर रहे हैं, आप अपने मनपसंद पीस में कट करके रेडी कर सकते हैं। ये देखिए हम आपको दिखाते हैं कि हमारी बर्फी कितनी सॉफ्ट बनके रेडी हुई है। ये देखिए दोस्तों, आप भी बनाइएगा। और हाँ फ्रेंड्स, हम आपको फिर से एक बार याद दिला दें, अगर अभी आप तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल पर प्रेस और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. ये देखिए हमारी बर्फी का फाइनल लुक कितना सुंदर लग रहा है, लग रही है ना बिल्कुल बाजार जैसी बर्फी। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।